2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर सियासी पारा चढ़ता जा रहा है। एक तरफ तो BJP मजबूती के साथ चुनावी मैदान में जाने की तैयारी में है, तो वहीं विपक्षी दल एक दूसरे के सहारे अपनी नैया पार लगाने की कोशिश में है। हालांकि इस बीच विपक्षी दल एक दूसरे से ही दो दो हाथ करने में लगे हुए हैं। अब जो खबर आई है वो विपक्षी गठबंधन के समर्थकों की नींद उड़ाने के लिए काफी है। विपक्षी गठबंधन में शामिल Congress और आप ने अब एक दूसरे के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया है। Kejriwal जो विपक्षी गठबंधन में शामिल होकर लोकसभा चुनाव में दिल्ली में खाता खोलने के सपने देख रहे थे, उनके लिए बड़ा झटका हो सकता है। ऐसे में अब Congress के ऐलान के बाद आम आदमी पार्टी की बेचैनी बढ़ गई है। दरअसल Congress ने खुलकर आम आदमी पार्टी के खिलाफ हल्ला बोल दिया है। लोकसभा चुनाव 2024 में दिल्ली की सभी सात लोकसभा सीटें काफी अहम मानी जा रही है। इन सभी सीटों पर चुनाव की तैयारियों को लेकर Congress पार्टी के नेताओं ने मंथन किया है। इस बैठक में Rahul Gandhi, Mallikarjun Kharge और केसी वेणुगोपाल जैसे बड़े नेता शामिल हुए और करीब तीन घंटे तक चली इस बैठक के बाद पार्टी नेता Alka Lamba ने मीडिया के सामने आकर कहा कि बैठक में शामिल नेताओं की तरफ से पार्टी कार्यकर्ताओं को यह संदेश दिया गया है कि वह दिल्ली में लोकसभा की सभी सात सीटों पर चुनाव की तैयारी करें। ऐसे में अब इस खबर से आम आदमी पार्टी तिलमिला गई है। Alka Lamba के बयान के बाद आम आदमी पार्टी ने कहा है कि अगर Congress ने दिल्ली में अकेले चुनाव लड़ने का फैसला कर लिया है तो INDIA गठबंधन की मीटिंग में जाने का कोई मतलब ही नहीं है। बता दें कि ये जानकारी सूत्रों के हवाले से आई है। हालांकि आपने कहा है कि मुंबई में होने वाली विपक्षी गठबंधन की आगामी बैठक में जाने या ना जाने का फैसला पार्टी की टॉप लीडरशिप करेगी। वहीं इस मामले पर आम आदमी पार्टी के नेता Saurabh Bhardwaj का भी बयान सामने आया है। Saurabh Bhardwaj ने कहा है कि हमारा केंद्रीय नेतृत्व इस पर निर्णय करेगा। हमारी राजनीतिक मामलों की समिति और INDIA गठबंधन एक साथ बैठक करेंगे और इस पर चर्चा करेंगे। वहीं Alka Lamba ने यह भी बताया है कि इस बैठक में इस बात पर चिंता जाहिर की गई है कि Congress का ही वोट आम आदमी पार्टी की तरफ गया है। BJP की अपनी स्थिर लाइन है। हमारी लड़ाई BJP से है, लेकिन हमारा वोट आम आदमी पार्टी के पास चला गया है। Alka Lamba ने यह भी कहा कि बैठक में इस बात को लेकर भी चिंता जाहिर की गई है कि आम आदमी पार्टी के दो बड़े नेता इस वक्त भ्रष्टाचार के आरोपों में जेल में बंद है और मुख्यमंत्री पर भी शिकंजा कस सकता है। वहीं Alka Lamba ने यह भी कहा कि हम आम आदमी पार्टी के साथ चुनाव लड़ेंगे या नहीं, या फिर उनके साथ सीट शेयरिंग को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है। हमें सभी सातों सीटों पर अपनी तैयारी मुस्तैदी से करनी है। इसके अलावा Alka Lamba ने यह भी कहा कि हम साल 2019 में सभी सातों सीटों पर दूसरे नंबर पर थे। अब Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा के बाद लोग BJP के खिलाफ Congress को पूरे देश में एक मजबूत विकल्प के तौर पर देख रहे हैं। Rahul Gandhi ने कहा है कि आप सातों सीटों पर लड़कर पहले नंबर पर भी आ सकते हैं। उनकी बातों ने हम सभी में ये विश्वास पैदा किया है कि संगठन में मजबूती के साथ तैयारी कर जनता के बीच जाना है। अब Alka Lamba के बयानों से ऐसा लग रहा है जैसे Congress और आप में सब कुछ ठीक नहीं है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।